सरकारी आश्रम स्कूल अंगारा में पानी की नई पाइपलाइन डालने के लिए डेढ़ माह पहले जेसीबी ने नाली खोदी गई थी। नाली खोदते समय लड़कियों के हॉस्टल के पास भूमिगत हाई मास लाइट की तार और शौचालय का पाइप टूट गया। ग्रामीण जलापूर्ति विभाग जिला परिषद गढ़चिरौली के माध्यम से एक ठेकेदार को नई पानी की पाइपलाइन डालने का ठेका दिया गया था। शासकीय आश्रम विद्यालय अंगारा में आनंदराव गेडाम अध्यक्ष प्रकल्प स्तरीय नियोजन और अठावदा समिति एकात्मिक आदिवासी विभाग गढ़चिरौली इन्होंने द्वारा किया तो प्राचार्य ने बताया कि यह काम हमें पूछे बिना ही रात को शुरू कर दिया गया।
ठेकेदार ने नई पाइपलाइन के काम के लिए नाली खोदने का काम शुरू कर दिया है, लेकिन करीब डेढ़ महीने की अवधि के बाद नाले की खुदाई का काम जस का तस रखा गया है। कार्य की रूपरेखा बताते हुए प्राचार्य ने बताया कि उक्त पाइपलाइन की खुदाई में लड़कियों के हॉस्टल के पास शौचालय का पाइप फूटने से फटी हुई पाइप से गंदा पानी निकलकर नाले में बहकर नाले में जमा हो रहा है। नतीजा यह है कि इलाके में दुर्गंध पैदा हो गई है और इस आश्रम की स्कूल में पढ़ने वाले छात्रों और शिक्षकों को इस बदबू का सामना करना पड़ रहा है। इससे क्षेत्र के छात्रों और शिक्षकों के स्वास्थ्य को लेकर भय बना हुआ है। साथ ही नाले की खुदाई में हाईमास लाइट की वायरिंग टूट जाने से वे लाइटें भी बंद हैं। यह छात्रों और शिक्षकों के लिए भी एक समस्या है। करीब डेढ़ माह से निर्माण कार्य बंद होने के बाद भी ठेकेदार काम पर नहीं आया है। हमने इस बारे में अपने उच्च अधिकारियों को बार बार सूचित किया है, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं की गई है। कुरुंडीमाल आदिवासी आश्रय स्कूल में भी कुछ ऐसा ही हाल है। घटनास्थल की विकट स्थिति को देखते हुए आनंद राव गेदाम ने संबंधित ठेकेदार और कार्यकारी अभियंता ग्रामीण जलापूर्ति विभाग जिला परिषद गढ़चिरौली के विरुद्ध कार्रवाई करने के निर्देश दिए हैं। आरमोरी से BCN news के लिए हरेंद्र मडावी की रिपोर्ट।